हिंदू धर्म में ahoi ashtami का त्यौहार धूमधाम से मनाया जाता है। इस दिन सभी माताएं अपनी संतान के लिए व्रत रखती है और उनकी लंबी आयु की कामना करती है। कार्तिक महीने के कृष्ण पक्ष की अष्टमी को ये त्यौहार मनाया जाता है। इस दिन लोग अहोई माता की पूजा करते हैं। इस दिन सभी माताएं अपनी संतान के लिए सुबह से शाम तक उपवास रखती है। इसके अतिरिक्त शाम के समय तारों को जल देकर उपवास खोला जाता है। माना जाता है कि इस दिन व्रत रखने से घर में समृद्धि और संतान को लंबी आयु प्राप्त होती है। चलिए जानते हैं कि अब ahoi ashtami 2023 में कब मनाई जाएगी, साथ ही इसकी पूजा विधि क्या है और साथ ही हम जानेंगे कि इसकी कथा क्या है। जो भी माता बहनें अपने बच्चों से प्यार करती है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को पूरी देखना। और साथ ही आपको एक बात बता दूं, जो भी माता बहनें इस व्रत को करने के साथ यदि कथा नहीं सुनती हैं और पूजा विधि में कोई चूक रह जाती है तो उनको इस व्रत का फल कभी नहीं मिलेगा। इसलिए आपको कथा भी सुननी है, साथ ही पूजा विधि बड़े ध्यानपूर्वक सुननी है। इस बार ahoi ashtami 2023 में 5 नवंबर यानी रविवार के दिन मनाई जाएगी। हिंदू धर्म में इस दिन सभी माताएं अपने बच्चों के लिए व्रत और पूजा करती हैं। अष्टमी तिथि 5 नवंबर दोपहर 1 बजे से 6 नवंबर तीन बज के अट्ठारह मिनट तक हो रहोगी। ahoi ashtami puja मुहूर्त 5 नवंबर शाम पाँच बज के पैंतालीस मिनट से शुरू होकर 5 नवंबर 7 बजे तक रहेगा। शाम को तारों को जल देने के बाद ही व्रत खोल सकते हैं। इस व्रत की पूजा विधि हम आपको पूरी बताएंगे, ध्यान से सुनना है और एक एक लाइन को अच्छे से समझना है। इस दिन व्रत रखने के लिए आपको सुबह जल्दी उठकर स्नान करना चाहिए और साफ कपड़े धारण करें। इसके बाद पूजा के लिए एक वेदी या पवित्र स्थान का चयन करें। दीवार को साफ करें और उस पर अहोई माता की तस्वीर बनाए या फिर लगा लें। ये छवि आमतौर पर लाल मिट्टी या सिंदूर का उपयोग करके बनाई जाती है या एक मुद्रित चित्र या मूर्ति का उपयोग किया जा सकता है। फिर अहोई माता की तस्वीर के सामने तेल या घी का दीपक जलाएं। आप अहोई माता को फूल, फल और मिठाई या हलवे का भोग लगा सकते हो। कुछ जगह पर अहोई माता को दूध और जल भी अर्पित करते हैं।
इसके बाद आप अहोई माता के मंत्रों का पाठ कर सकते हो। कुछ जगहों पर माताएं अपने बच्चों को ahoi ashtami से जुड़ी कथा सुनाती है। ये त्यौहार के सांस्कृतिक और धार्मिक महत्व को युवा पीढ़ी तक पहुंचाने में मदद करती है और इस कथा को सुनने के बाद ही हमें इस व्रत का फल मिलता है। पूजा और मंत्रोच्चारण के बाद अहोई माता की आरती करें। पूरे दिन माताएं बिना अन्न या जल ग्रहण किए व्रत रखती है। शाम को तारे देखने के बाद ही व्रत खोला जाता है। कुछ महिलाएं आंशिक उपवास भी करती है, जहां वो फल और दूध का सेवन करती है। शाम के समय तारों को देखकर जल देने के बाद ही यह व्रत संपूर्ण माना जाता है और तारों को देखकर जल देने के बाद आप व्रत खोल सकते हो। अब ahoi ashtami vrat katha हम आपको सुनाते हैं। ahoi ashtami का त्यौहार बहुत महत्वपूर्ण माना जाता है, क्योंकि ये व्रत माताएं अपने बच्चों के लिए रखती है और ये सबसे शक्तिशाली दिन माना जाता है। तो आइए कथा सुनते हैं। एक पुरानी कथा के अनुसार एक गांव में एक साहूकार रहता था, जिसके सात बेटे थे। दिवाली से कुछ दिन पहले साहूकार की पत्नी अपने घर की पुताई के लिए खदान से मिट्टी लेने गई। जब वो कुदाल से मिट्टी खोद रही थी तो अचानक उसकी कुदाल साई के बच्चे को लग गई, जिससे उसके बच्चे की मृत्यु हो गई। जिस साहूकार की पत्नी को बहुत दुख हुआ, इसके बाद वो पश्चाताप करते हुए अपने घर वापस चली गई। फिर कुछ समय बाद साहूकार के सभी बेटों की मृत्यु हो गई। अपने बेटों के निधन के कारण साहूकार की पत्नी बेहद दुखी रहने लग गई। उसने साई के बच्चों की मौत की घटना अपने पड़ोस के एक वृद्ध महिला को सुनाई, जिस पर वृद्ध महिला ने साहूकार की पत्नी को बताया कि आज जो तुमने मुझे बात बताई है, इससे तुम्हारा आधा पाप खत्म हो गया। साथ ही उन्होंने साहूकार की पत्नी को अष्टमी तिथि पर अहोई माता तथा साई और साई के बच्चों का चित्र बनाकर उनकी पूजा करने को कहा। साहूकार की पत्नी ने उनकी बात मानकर कार्तिक मास की कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि पर व्रत रखा और विधि विधान से पूजा की। उसने प्रतिवर्ष नियमित रूप से इस व्रत को रखा, जिसके परिणाम स्वरूप उससे सात पुत्रों की प्राप्ति हुई। कहा जाता है तभी से अहोई व्रत पूरे विधि विधान से किया जाता है। तो आपको आपको वीडियो अच्छी लगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। धन्यवाद।